हेलो दोस्तों, और बढ़िया सब, स्वागत है आप सबका हमारे और आपके प्यारे से चैनल cooking Mukhiya पर। सुबह समय होता है कम और नाश्ता ऐसा हो जो हेल्दी हो और टेस्टी भी हो तो आप ये रेसिपी बना सकते हैं। ये इतना स्वादिष्ट और हेल्दी भी है कि आप अपने बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। वो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। इसके लिए हमने एक कटोरी चना दाल को तीन से चार घंटे भिगोने रख दिया था। तो देखिए ये आसानी से टूट रही है। अब हमने ये ग्राइंडर जार लिया, उसमें हमने दाल को डाल दिया है। ये हमने तीन हरी मिर्च, तीन से चार लहसुन की कलियाँ, इनको भी हमने डाल दिया है और अदरक का ये टुकड़ा भी डाल दिया है। लहसुन आप स्किप कर सकते हो, मगर इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। यहाँ पे थोड़ा सा पानी डालकर हम बिल्कुल बारीक पेस्ट बना लेंगे। देखिए इस तरह से ये बिल्कुल बारीक पिसी है, बस इसी तरह से हमें पीसना है। यहाँ पे हमने एक बोल लिया है, इसमें हमने दो कटोरी सूजी ली है। सूजी आप मोटी पतली कोई भी ले सकते हो। अब यहाँ पे हमने दही लिया है, आधा कटोरी। दही खट्टा बिल्कुल नहीं है। अब यहाँ पे हमने जो दाल पीसी थी ना, पहले इसको हम डाल लेंगे। अब उसी में हमने आधा कटोरी पानी डाल दिया जार में और इसको हमने डाल दिया है बैटर में। अब इसे अच्छे से पहले मिक्स कर लेंगे। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगती है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें, जिससे मेरे आने वाले वीडियो का लिंक आप तक पहुँच सके। तो यहाँ पे बैटर ऐसा रखना है और 10 मिनट इसे हम रेस्ट करने के लिए ढक कर रख देंगे। तो 10 मिनट हो गया है। तो देखिए सूजी ने सारा पानी एब्जॉर्ब कर लिया है। अब यहाँ पे हमने एक प्याज को बारीक चॉप कर लिया था, इसको हम डाल देंगे। और इसी के साथ हमने शिमला मिर्च, टमाटर टमाटर के हमने बीज निकाल दिए थे, वैसे भी हमने बारीक बारीक काट कर डाल दिया है। और थोड़े से हमारे पास कॉर्न भी थे तो इसको भी हमने डाल दिया। स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। और यहाँ पे हमने काली मिर्च डाली है। काली मिर्च हमने इस तरह से क्रश करके डाली है। अब इसे हम मिक्स कर देंगे। आप इस तरह से अपने बच्चों को लंच बॉक्स में दे सकते हैं, उन्हें पता भी नहीं चलेगा कि आपने इसमें क्या डाला है। और नाश्ते में भी बना सकते हैं, कम समय में बन के तैयार हो जाता है। तो इसे हमने अच्छे से पहले मिक्स कर लिया। अब इसमें हमने हरा धनिया डाल दिया, फिर से मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पे हमने इनो का एक सैसे लिया है, इसको हम डाल देंगे और थोड़ा सा पानी डाल देंगे, जिससे बैटर भी थोड़ा सा पतला हो जाएगा। बैटर ना ज़्यादा हमें गाढ़ा रखना है, ना ज़्यादा पतला रखना है, बस इस तरह से रखना है। देख लीजिए इस तरह से। यहाँ पे हमने एक पैन लिया है और इसमें हमने दो चम्मच ऑयल डाल दिया था। तो हमने इसमें एक चम्मच भर के ये बैटर डाल दिया है और इस पर थोड़ा सा धनिया डाल दिया है और थोड़ा सा कॉर्न देखने में भी अच्छा लगेगा।
तो बैटर डालते हुए वीडियो शूट नहीं हो पाया था। अब इस तरह से हम थोड़ा सा ऑयल इसके ऊपर डाल देंगे, इससे अच्छे से ये सिक जाए। ये नाश्ता बहुत ही टेस्टी बनता है, एक बार आप बना के ज़रूर देखें और कमेंट करके हमें ज़रूर बताया करें कि आपको रेसिपी कैसी लगी। तो देखिए ये हो गया है, इसे हम निकाल लेंगे। इसे हमने लो टू मीडियम फ्लेम पर ही पकाया है। दोनों तरफ़ से अच्छे से पका लिया, देखिए क्रिस्पी हो गया है। इसी तरह से हम दूसरा बना लेंगे। तो देखिए इसे हम सर्व कर लेंगे। देखने में कितने शानदार लग रहे हैं ना, तो खाने में उतने ही टेस्टी हैं। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। तोड़कर भी हम आपको दिखाते हैं। देखिए कितना सॉफ्ट बना है। Thanks for watching, take care, bye.